नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। ये है हमारी RO ARO Hindi की क्लास और हिंदी की क्लास में अब हम एक नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, जो कि है तत्सम तद्भव। ठीक है, अब तत्सम तद्भव से पहले जो है हम विलोम शब्द ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। लगभग लगभग सभी हमने विलोम शब्द जो परीक्षा के लिए ज़रूरी थे उनको डिस्कस कर लिया। अब विलोम शब्द के बाद हम अपने अगले दस नंबर की ओर बढ़ रहे हैं और आज का जो हमारा टॉपिक जो हम स्टार्ट करेंगे वो है तद्भव और तत्सम या तत्सम और तद्भव। तो लिस्ट को पढ़ने से पहले हम बेसिक फैक्ट जानेंगे कि तत्सम तद्भव होता क्या है। तो चलिए ज़रा इसको पढ़ लेते हैं अच्छे से, फिर हम जो है आगे फैक्ट पे आएंगे, लिस्ट पे आएंगे। देखो भाई, तद्भव शब्द दो शब्दों से मिलकर के बना है, तत् और भव। ठीक है, जिसका अर्थ होता है विकसित या फिर उत्पन्न, अर्थात वे शब्द जो संस्कृत से उत्पन्न या विकसित हुए हैं उन्हें हम कहते हैं तद्भव। दूसरे शब्दों में जो संस्कृत शब्द कुछ रूप परिवर्तन के साथ हिंदी शब्दावली में आ गए हैं उन्हें तद्भव कहा जाता है। जो और जो पाली प्राकृत अपभ्रंश होते होते परिवर्तित होते हिंदी आदि आधुनिक भाषाओं में आ गए हैं, सच पूछिए तो ये तद्भव शब्द ही हमारी अपनी पूंजी हैं। ठीक है, यानी वे शब्द जिनका कुछ रूप परिवर्तन होकर जो हिंदी में शामिल हो गए हैं उन्हें हम कहते हैं तद्भव, और जो संस्कृत के शब्द हैं, ठीक है, उनको हम कहते हैं तत्सम। ठीक, वास्तविकता में देखा जाए तो जो तद्भव शब्द हैं यही हमारी अपनी पूंजी है। हिंदी की सभी क्रियाएं, सर्वनाम, संज्ञाएं, विशेषण और क्रिया विशेषण तद्भव शब्द ही हैं। जैसे अग्नि, वर्षा, सलोक, किशुन, कृपा आदि तद्भव शब्द ही हैं। डॉक्टर उदय नारायण तिवारी ने तद्भव शब्दों को हिंदी की रीढ़ या मेरुदंड कहा है। मेरुदंड का मतलब रीढ़ की हड्डी होता है। तो डॉक्टर उदय नारायण तिवारी ने किसको कहा है हिंदी की रीढ़? आप आंसर करोगे तद्भव शब्दों को। ठीक है, और जरा देखते हैं तत्सम क्या है। तत्सम शब्द तत् धन सम से मिलकर के बना है, जिसका अर्थ है समान, अर्थात जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में आए हैं और ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं उन्हें तत्सम कहा जाता है। दूसरे शब्दों में संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में यथावत ले लिए गए हैं तत्सम कहलाते हैं, जैसे अग्नि, वर्षा, श्लोक, कृष्ण, कृपा इत्यादि। देखो, तद्भव शब्द वो शब्द होते हैं जो है तो संस्कृत के, लेकिन आज के समय में उनके रूप में परिवर्तन हो चुका है, ऐसे शब्दों को कहा जाता है तद्भव। और वे शब्द जो है तो संस्कृत के, लेकिन उनका रूप परिवर्तन नहीं हुआ है और वो जैसे हैं वैसे ही इस्तेमाल होते हैं, उन्हें कहा जाता है तत्सम। अब जैसे आप देखो यहाँ पे, तो ये शब्द है अग्नि। अग्नि जो है अपने आप में तत्सम है, लेकिन ज़्यादातर लोग अब अग्नि इस्तेमाल नहीं करते हैं, उसकी जगह क्या इस्तेमाल करते हैं, आग इस्तेमाल करते हैं, है ना। अब अग्नि कोई बहुत कम बोलता है, ठीक, ज़्यादातर लोग क्या बोलते हैं, आग बोलते हैं। तो अग्नि हो गया तत्सम, और आज के समय में इस्तेमाल हो रहा है आग, तो आग हो गया तद्भव। इसको आप इस तरीके से समझ सकते हो, ठीक है। आगे देखो तत्सम के प्रकार। तो तत्सम शब्द साथियों दो प्रकार के होते हैं, ध्यान रखना। पहले होते हैं परंपरागत तत्सम शब्द और दूसरे होते हैं निर्मित तत्सम शब्द। परंपरागत तत्सम शब्द क्या है? वे शब्द, वे शब्द जो संस्कृत वांग्मय में उपलब्ध हैं, यानी ऐसे शब्द जो संस्कृत वांग्मय में उपलब्ध हैं उनको परंपरागत तत्सम शब्द कहा जाता है। और निर्मित कौन से हैं? जो शब्द नए विचारों तथा व्यापारों की अभिव्यक्ति या विचारों की अभिव्यक्ति करने के लिए संस्कृत के व्याकरण के अनुसार समय समय पर बना लिए गए हों, उन्हें कहते हैं निर्मित तत्सम शब्द। आज भी अनेक इतिहासकारों, जो छायावादी युग और उसके बाद के कवियों के समय के हैं, विचारकों, विद्वानों द्वारा आवश्यकता अनुसार तत्सम शब्दों का निर्माण किया जा रहा है। हिंदी में कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो वास्तव में <clears throat> तद्भव होने पर भी प्रायः तत्सम मालूम पड़ते हैं, इसीलिए बहुत से लोग उन्हें भूल से तत्सम समझ लेते हैं। जैसे निराशा। निराशा संस्कृत का शब्द नहीं है, यह संस्कृत के आशा में हिंदी का निर उपसर्ग जोड़कर अथवा निराश में अ का डंडा जोड़कर बना लिया गया। ये टी नहीं है, ध्यान रखना, ये टी नहीं है भाई, ये आ का डंडा है। अतएव यह भी तस, यह भी तद्भव शब्द ही है, ठीक है। विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में तद्भव शब्दों के तत्सम रूप लिखने को आते हैं, अतः छात्रों की सुविधा अनुसार तत्सम और तद्भव शब्दों की सूची नीचे दी जा रही है, जो कि आपके सामने है, ठीक है। दो चार मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, फिर हम जो है आगे बात करेंगे। चलिए, अब ये लिस्ट है हमारी, इस, इसी को हमें फोकस करना है। पेपर में इसी से ही सवाल आपको देखने को मिलेगा। जैसे दो चार देख लो पहले, देखो ये वर्णमाला के क्रम से है, पहले आ है, फिर बड़ा है, फिर छोटी है, फिर बड़ी, इस तरीके से चलेगा। पहला है अंतड़ी। अब देखिए यहाँ पर जो शब्द लिखे हुए हैं ये है तत्सम और इधर लिखा हुआ है तद्भव, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो अंतड़ी का तत्सम क्या होता है? अंतड़ी का तत्सम होता है अंत्र, ठीक है। अंडी का तत्सम होता है एरंडी, अंधा का तत्सम होता है अंध, और अकड़ना का तत्सम होता है आकड़न, ध्यान रखना। अंगुली या अंगुरी का तत्सम होता है अंगुली। अक्षर, अक्षर का तत्सम होता है अक्षर, ठीक है, ठीक। आगे देखो, अंगूठा का तत्सम होता है अंगुष्ठ, पेपर में पूछा गया है, याद रखना अंगुष्ठ, ठीक है। अमोल का तत्सम होता है अमूल्य, अफीम का तत्सम होता है अहिफेन, अनाड़ी का तत्सम होता है अनार्य और अंजलि का तत्सम होता है अंजलि। बोलते हम अंजलि है, लेकिन सही उसकी जो सही शब्द है, जो तत्सम शब्द है वो है अंजलि, अंजलि, ठीक है। तो इस इस तरीके से जो है हमें पढ़ने हैं, ये हम सारे के सारे पढ़ लेंगे छोटे छोटे वीडियोस बना करके। तो <clears throat> ये हुआ साथियों आज का हमारा छोटा सा वीडियो, जिसमें हमने बात की कि तत्सम तद्भव क्या होते हैं, बेसिकली परिभाषाओं पर डिस्कस किया। हालांकि परिभाषाएं पेपर में बहुत ज़्यादा नहीं आनी है, आपको फोकस, आपको फोकस करना है इन लिस्ट पे, ठीक है। तो चलिए साथियों, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।